Hello friends, welcome back to magic with mom and me. तो आज एक नई रेसिपी के साथ मैं आई हूँ। मेथी के पराठे तो आपने बहुत खाए होंगे। आज मैं मक्के के आटे में मेथी का पराठा बनाऊंगी। उसके लिए हमें एक कप मक्के का आटा चाहिए और एक कप गेहूं का आटा लिया मैंने। आप रेशियो सिक्सटी फोर्टी का रख सकते हैं, गेहूं का आटा थोड़ा कम भी कर सकते हैं। मेथी के पत्ते लिए मैंने धो के। आटा गूंदने के लिए हमने बड़ा बर्तन लिया है, उसमें मक्के का आटा डाला। अब उसमें हम गेहूं का आटा डालेंगे। दोनों का रेशियो आप सिक्सटी फोर्टी का रख सकते हैं, थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और ये बहुत ही हेल्दी है मक्के का आटा। मैं आपको बेल के दिखाऊंगी बिल्कुल ऐसे गेहूं के आटे की तरह। ये देखिए, धुले हुए साफ मेथी के कटे हुए पत्ते एक बाउल लिया है मैंने। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल ऑप्शनल है, अगर आपका मन है तो आप डालें, ऑयल डालें, घी डालें, जो भी डालें। उससे थोड़ा सा हमारा पराठा सॉफ्ट बनता है ऑयल डालने से। आप अगर स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। पराठे को और भी यमी बनाने के लिए उसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, एक छोटी चम्मच कलौंजी डालेंगे। देखिए, देख के ही कितना सुंदर लग रहा है। अब थोड़ा सा गुनगुना पानी एक कप के हिसाब से लेंगे और गुनगुने पानी में इस आटे को अच्छे से गूंदेंगे। नमक आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। वन टेबल स्पून लिया, लिया है मैंने। अच्छे से मिक्स करते हैं सबको और इसको एक सॉफ्ट डो लगाएंगे। सर्दियों का मौसम है तो गुनगुने पानी का यूज़ करें तो उससे हाथों को भी आराम मिलता है और हमारा आटा भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट गुनता है और पराठे भी अच्छे बनेंगे। इसलिए थोड़ा सा गुनगुना पानी, आप नॉर्मल आटा भी लगाएं सर्दियों में तो नॉर्मल गुनगुना पानी थोड़ा सा रखें, उससे हमारा आटा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। ये देखिए, एक कप पानी लिया था मैंने, जिसमें थोड़ा सा पानी ही बचा है, बाकी सारा यूज़ हो गया हमारा। और इसको अच्छे से सॉफ्ट डो बनाएंगे और थर्टी मिनट्स के लिए इसको रेस्ट करने के लिए आटे को हम रख देंगे। आफ्टर थर्टी मिनट्स ये देखिए हमारा डो बिल्कुल फूल के रेडी हो गया है और हम इसके अब छोटे-छोटे गोली बनाएंगे। ये मक्के का आटा है, फिर भी देखिए कितने आसानी से मैं इसको बेल के दिखाऊंगी। बहुत ही हेल्दी होता है मक्के का आटा, सर्दियों में तो खाना ही चाहिए। ये देखिए, थोड़ा सा उस पर आप आटा लगा दें, कोई, कोई भी आटा, गेहूं का आटा या मक्के का आटा जो भी है आपके पास, वो लगा के और ऐसे बेल लें। मक्के का आटा थोड़ा बहुत फटता है, साइड से फटेगा, बट कोई नहीं, अच्छे से फिर ये बिल भी जाएगा।
और तवा चढ़ा दिया है। ये देखिए तवा चढ़ा के फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और जो हमने पराठे बेले हैं उसको उस पर डाल देंगे। एक साइड सिकने के बाद उस पर घी लगाएंगे और करारे कुरकुरे पराठे देखिए हमारे बन के रेडी हो जाएंगे। और कितनी आसानी से बिल गया ये आप देख सकते हैं। मक्के के आटे में गेहूं का आटा मिलाने का यही ट्रिक है ताकि हमारा मक्के का आटा आराम से आसानी से बिल जाए। नहीं तो हमारी दादी नानी उनको हाथ पे बनाती थी मक्के के आटे को, उनसे इतनी आसानी से बिलता नहीं था। तो ये देखिए कितना अच्छा और कितना कुरकुरा बना है हमारा पराठा। हेल्दी के साथ साथ ये यमी भी बहुत ज़्यादा है। एक और पराठा बना के दिखाती हूँ मैं सेम तरीके से। इस पराठे को आप चटनी के साथ खाएं, सब्जी के साथ खाएं, ये हेल्थ के साथ साथ यमी भी बहुत है। तो ये देखिए हमारा दूसरा पराठा भी बन के रेडी है। कितना कुरकुरा और कितना मज़ेदार बना है। इसको मैंने बैगन के भरते और ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। देखिए कितना यमी लग रहा है और कितनी आसानी से बन गया ये चार से पाँच मिनट में। कोई झंझट नहीं, कोई मेहनत नहीं। और सर्दियों में मेथी तो खाना ही चाहिए, बहुत गर्म होता है। और उसके साथ मक्के के आटे का कॉम्बिनेशन हो जाए तो फिर कह क्या कहने, मज़ेदार। तो चलिए एक बार आप रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.